दोस्तों बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि वीडियोग्राफी एक expensive hobby है, एक महंगा शौक है जिसके लिए महंगे expensive equipment की जरूरत होती होगी और वीडियोज को edit करने के लिए महंगे software की जरूरत होती होगी और उन software को इस्तेमाल करने के लिए expert बरने की जरूरत होती होगी जबकि ऐसा बिलकुल भी नहीं है आज कल हर किसी के pocket में smartphone है और play store में बहुत सारे ऐसे apps हैं जिनसे की आप अच्छी खासी videos edit कर सकते हैं smartphone इस्तेमाल करने का सबसे बड़ा फायदा यह है कि यह आपको अच्छी खासी potability देते हैं नमस्कार दोस्तों आप लोग देख रहे हैं हीड्रोवस technoman मैं जग्दिश ठाकूर एक बार फिर हादिर हूँ आप लोगों के सामने एक और जानकारी के साफ मैं दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ 6 video editing apps के बारे में जिनने की आप अपने smart phones में इस्तेमाल कर सकते हैं और आसानी से वीडियो ग्राफिक कर सकते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप हमारी पार्टशाला में नए हैं तो सबसे पहले सबस्क्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दबाईए bell बटन को ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो के बारे में जानकारी मिलती रहे दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं काइन मास्टर की काइन मास्टर एंड्रोइड के लिए एक फुली फीचर्ड प्रोफेशनल वीडियो एडिटर है जो मल्टिपल लेयर्स को सपोर्ट करता है इसमें इमेजिस, टेक्स्ट और वीडियो को सटीकता से कट करने, ट्रिमिंग, मल्टि ट्रेक आउडियो, वॉल्यूम कंट्रोल, 3D ट्रांजिशन्स और क्रोमा कीज जैसे बहुत सारे फीचर्स हैं इसमें वीडियो क्लिप्स और लेयर्स को फ्रेम बाई फ्रेम ट्रिम किया जा सकता है, ओडियो क्लिप टाइमिंग को सब फ्रेम एक्यूरसी से एड़्जस्ट किया जा सकता है, काइन मास्टर में आप वीडियो का प्रिव्यू भी तुरंद देख सकते हैं इसमें unlimited audio clips add कर सकते हैं इसके इलावा unlimited text, images, handwriting और sticker layers को ये आसानी से support करता है लेकिन इसमें भी videos watermark के साथ save होते हैं और watermark को निकालने के लिए आपको monthly subscription लेना होता है दोस्तों चलिए बात करते हैं filmora go app की filmora एक अच्छा और basic video editing app है जिसमें watermark जैसा कुछ भी नहीं है और ना ही कोई clip time limit है इससे आप आसानी से video editing, trimming, music effects, 3D transition effects जैसे features को इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें आप reverse videos भी बना सकते हैं इसके अलावा video slowdown, video speed up, multiple transition effects, filter effects, text effects, title जैसे feature से less ये बहुती useful application है दोस्तों चली अब बात करते हैं collect edit 360 app की ये एक 360 degree video editing app है इसमें आप 360 degree videos को आसानी से edit कर सकते हैं merge कर सकते हैं, trimming कर सकते हैं, video slowdown कर सकते हैं, video speed up कर सकते हैं, music add कर सकते हैं, filters apply कर सकते हैं और stickers को apply कर सकते हैं, ये एक बहुत ही useful application है दोस्तों चली अब बात करते हैं adopt premiere clip app की, ये एक बड़ा नाम है जब video editing apps की बात आती है तो इसमें features की एक बहुती लंबी सूची है, जिसमें images और video से auto generate videos बनाने की capacity भी शामिल है यदि आप खुद से videos edit नहीं करना चाते हैं तो इसमें आप manual रूप से भी अपने videos को कई तरह के tool, effect और music का उप्योग कर edit कर सकते हैं इसके अलावा trimming, joining, recording, exposure, highlight और shadow adjustment जैसे feature से less यह application बहुत ही useful application है चलिए अब बात करते हैं quick free video editing app की जो की photos, videos, music, transition effects को आसानी से edit कर सकता है यह app 75 photos और video clip को support करता है इसके अलावा trimming, video slowdown, speed up, text overlays, title slides, emojis जैसे feature से less है चलिए अब बात करते हैं power director की इस app को सबसे best free android video editing app के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है powerful timeline, video editing की सायता से आप वाकिए कई cool video effects add कर सकते हैं इस app में आप अपने smartphone में record footage को आसानी से edit कर सकते हैं इसके साथ ही easy video effects और transition effects के साथ HG mini motion pictures बना सकते हैं इसके अलावा chroma की video slowdown, speed up, multiple transitions, filters, text titles जैसे features इसमें available हैं लेकिन इसमें आप जो भी video edit करेंगे उसमें power director का water mark दिखाई देगा यदि आपको ये water mark हटाना है तो आपको subscription लेना पड़ेगा दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आज के वीडियो से related आपका कोई भी प्रश्न या कोई भी सुझाओ हो तो नीचे comment box में comment करना ना भूलेगा मैं आपके सारे प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश करूँगा हमारी वीडियो को लाइक कीजिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए और हमारी वीडियो को share कीजिए ताकि हमारा हौसला बना रहे जय हिन जय भारत